दोस्तों, अभी दो दिन पहले ही हमने अनुपम रसायन के IPO का वीडियो किया था। उसमें हमने बात भी की थी कि तीन आईपीओज आ रहे हैं, अभी काफी IPO फीवर चल रहा है। अभी मजे की बात यह है कि तीन ही आईपीओज और आ रहे हैं, यानी कि चार वर्किंग डेज के अंदर छह आईपीओज आ रहे हैं, बारह तारीख से लेकर सत्रह तारीख तक। तो IPO फीवर तो कम होने का नाम नहीं ले रहा है। हमारा थोड़ा सा काम यहाँ पे बढ़ जाता है इतने कम समय में इतने सारे आईपीओज को एनालाइज करने का, बट कोशिश हमारी यही रहती है कि क्वालिटी पे कोई भी कॉम्प्रोमाइज ना हो। तो इस वीडियो में हम डिटेल में एनालिसिस करने वाले हैं craftsman automation का। यह कंपनी एक ऑटो कंपोनेंट्स की कंपनी है। इस कंपनी के ऊपर 800 करोड़ से ज्यादा का लोन भी है। तो सवाल यह उठता है कि ये इस लोन को कैसे मैनेज कर पाएंगे, किस तरीके की स्ट्रेंथ्स हैं, वीकनेसेस हैं कंपनी की, किस तरीके के फाइनेंशियल्स रहे हैं, क्या उसके जो प्रॉफिट्स आ रहे हैं पिछले कुछ सालों में वो इसके लोन को सपोर्ट कर पाएंगे आराम से, या फिर ये जो IPO रेज कर रहे हैं इस पैसे से वो कितना लोन भर पाएंगे, किस तरीके की ये वैल्यूएशन मांग रहे हैं, पूरा एनालिसिस डिटेल में होगा। नमस्कार, मेरा नाम है मुकुल, आप देख रहे हैं Asset Yogi. वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, पहले भी कई बार बात कर चुके हैं कि IPO में अप्लाई करने का बेस्ट तरीका होता है कि आप डीमैट अकाउंट के थ्रू अप्लाई करें। अब डीमैट अकाउंट खोलने का लिंक भी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ में IPO में अप्लाई कैसे करना है उसका भी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, आप वो भी देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम कंपनी और उसका Business समझने की कोशिश करते हैं। ये एक इंजीनियरिंग कंपनी है जो डिजाइन, प्रोसेस इंजीनियरिंग और मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व है। मेनली ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स बनाती है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ इसके वर्टिकल्स हैं। हम सारे वर्टिकल्स एक बार समझ लेते हैं। तीन मेन सेगमेंट्स के अंदर ये काम करती है। पहली जो सबसे बड़ी इनकी सेगमेंट है वो है automotive, power train and others. So ये ऑटो कंपोनेंट्स जो बनाते हैं, इस वाले वर्टिकल से इनको करीब 51% के रेवेन्यूज आते हैं। अब ये पावर ट्रेन सिस्टम्स क्या होते हैं? आपने देखा होगा जितनी भी गाड़ियां होती हैं उनकी एक बेस बॉडी होती है जिसे हम कहते हैं शेसी। तो अगर हम उसको ह्यूमन बॉडी से कंपेयर करें तो वो हो जाता है स्केलेटन, तो वो एक गाड़ी का स्केलेटन हो गया। अब उसके ऊपर चाहिए मस्कुलर सिस्टम, तो मस्कुलर सिस्टम होता है आपका ये पावर ट्रेन, यानी कि जो इंजन के कंपोनेंट्स को अटैच करता है बॉडी के साथ, सारे मूविंग पार्ट्स होते हैं, वो सारे पार्ट्स बनाती है ये company. In fact cylinder blocks and cylinder heads के अंदर तो ये कंपनी मार्केट लीडर है। तो ये हो गई इनकी मेन पहली सेगमेंट। अब दूसरी सेगमेंट है इनकी ऑटोमोटिव एल्यूमिनियम। तो ये एल्यूमिनियम के कुछ पार्ट्स बनाते हैं बाकी की कंपनीज के लिए। यहां से इनको रेवेन्यू आता है करीब 21% का। तीसरा इनका बड़ा सेगमेंट है इंडस्ट्रियल एंड इंजीनियरिंग, यहां से इनको करीब आता है 27% का रेवेन्यू। यहां पे भी इनके दो सेगमेंट्स हैं। पहला सेगमेंट है स्टोरेज सॉल्यूशंस का, इंडस्ट्रियल और इंजीनियरिंग में इनका दूसरा सेगमेंट है high end precision products. So ये जो हाई एंड प्रिसीजन प्रोडक्ट्स हैं इसके अंदर इनकी दो कंपनीज हैं जो इनकी एसोसिएट कंपनीज हैं। ओवरऑल इनके पास हैं 12 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज जो 7 सिटीज के अंदर स्प्रेड आउट हैं। और आप ये भी देखेंगे कि इन्होंने लगभग ऑल इंडिया को कवर किया हुआ है अपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज से, यानी कि जहां जहां पे भी मेन मैन्युफैक्चरिंग हब्स हैं वहां वहां पे इन्होंने अपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज लगाई हुई हैं, क्योंकि ये तो मेनली कंपोनेंट्स बना रहे हैं दूसरी कंपनीज के लिए। अब यहां पे इनके जो मेन कस्टमर्स हैं वो भी हम एक बार देख लेते हैं।
डोमेस्टिक जितने भी कस्टमर्स हैं वहां से इनको आता है करीब 85% रेवेन्यू और दूसरे हैं ग्लोबल OEMs यानी कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स, जहां से इनको आता है 15% का रेवेन्यू। एक बार हम ये सारे नाम भी देख लेते हैं। जैसा हमने बात करी power train and other segment से इनको मैक्सिमम रेवेन्यू आता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इनके पास सारे नामी गिरामी जितने भी लोग हैं, जितनी भी कंपनीज हैं, सारी ही इनके कस्टमर्स हैं। एल्यूमिनियम प्रोडक्ट्स के अंदर भी इनके पास बड़े-बड़े नाम हैं, आप ये सारे नाम यहाँ पे देख सकते हैं। इंडस्ट्रियल एंड इंजीनियरिंग सेगमेंट के अंदर भी सीमेंस, मित्सुबिशी जैसी कंपनीज के लिए ये काम करते हैं। ओवरसीज सब्सिडियरी भी इन्होंने एक बनाई हुई है जिसका नाम है क्राफ्ट्समैन मरीन बीवी। ये 2008 में नेदरलैंड्स में इन्होंने बनाई थी। यहाँ पे ये मरीन इंजन्स बनाते हैं और साथ में इक्विपमेंट बनाते हैं यॉट्स के लिए। दूसरी एक और इनका जेवी है जिसका नाम है कार्ल स्टाल एंटरप्राइजेस। यहाँ पे ये मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट बनाते हैं। तो ये तो हो गया मोटा मोटा इनका कंपनी और Business. अब हम बात करते हैं Promoters और Shareholding की। कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 18 जुलाई 1986 को चेन्नई में, तमिलनाडु में। और इनके अगर हम करंट शेयर होल्डर्स की बात करें तो इनके सीएमडी हैं श्रीनिवासन रवि, जो मैक्सिमम शेयर होल्ड करते हैं। यहाँ पे 52.83% का इनका Shareholding है। इसके साथ साथ एस मुरली भी प्रमोटर ग्रुप के अंदर आ जाते हैं, जिनके पास करीब 10.57% के शेयर्स हैं। बाकी के लोग अभी पब्लिक के अंदर आ जाते हैं, ये सब इन्वेस्टर्स हैं। इनका हम ब्रॉडली Shareholding पैटर्न देख लेते हैं अब, प्री इशू और पोस्ट इशू। अगर हम यहाँ पे प्री इशू की बात करें तो आप देख सकते हैं प्रमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप के पास हो जाते हैं 63.4% के शेयर्स और पब्लिक के पास ये आपको ब्रेकअप मिल जाता है यहाँ पे। और पोस्ट ऑफर यानी कि इशू आने के बाद आप देख सकते हैं कि इनका Shareholding पैटर्न कैसा हो जाएगा। सो आप देख सकते हैं प्रमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप है वो ज्यादा शेयर्स यहाँ पे नहीं बेच रहे हैं, मेनली इन्वेस्टर्स एग्जिट लेंगे ऑफर फॉर सेल के अंदर। तो प्रमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप का जो शेयर होगा वो 63.4% से घट के 59.76% रह जाएगा और, और पब्लिक का 36.6% से इंक्रीज होके 40.24% का हो जाएगा शेयर्स। अब यहां पे हम एक बार फाइनेंशियल्स देख लेते हैं क्विकली इनके। पहले तो हम रेवेन्यू की बात करते हैं। 2018 में इनकी करीब 1500 करोड़ की रेवेन्यू थी, जो बढ़कर 1800 करोड़ की हो गई 2019 में। 20.28% का जंप, अच्छा जंप था यहाँ पे 2019 में। लेकिन प्रॉफिट परसेंटेज देखिए यहाँ पे काफी ज्यादा इंक्रीज हुई है, 208% यहाँ पे इंक्रीज हुई है। लेकिन क्या ये सस्टेनेबल थी या नहीं, वो भी एक बार देखते हैं हम। 2020 में इनके रेवेन्यूज तो माइनस एटीन परसेंट हुए, लेकिन प्रॉफिट्स इनके माइनस फिफ्टी सेवन परसेंट हो गए। 2020 में ऐसा क्या हुआ था? 2020 में बी एस सिक्स नॉर्म्स आए थे, जहां पे बी एस फोर नॉर्म्स वाली सारी गाड़ियां आउटडेट हो गई थी। तो इसके चलते सारी ही कंपनीज को एफ वाई नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर काफी बड़ा हिट लेना पड़ा था। अब रेवेन्यू पे तो खाली 18% का हिट आया, लेकिन प्रॉफिट में 57% का हिट आया। ऐसा क्यों? क्योंकि इन्होंने काफी ज्यादा लोन लिया हुआ है इनके ऊपर, इन्होंने क्योंकि काफी खर्चा कैपेक्स में किया है, अपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज बढ़ाई हैं।
अब रेवेन्यू डाउन होती है तो आपको इंटरेस्ट तो भरना ही भरना है, तो इसी वजह से इनका प्रॉफिट थोड़ा सा ज्यादा डाउन हुआ यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि इनका जो लोन है वो देखिए लगातार इंक्रीज होता जा रहा है। 846 करोड़ का था 2018 में, फिर 985 करोड़ का हो गया, उसके बाद 1040 करोड़ का हो गया 2020 के अंदर। और जब हम डेट की बात करते हैं तो हम उसको डेफिनेटली कंपेयर करते हैं कि इनकी इक्विटी कैसी है, हम इसकी नेटवर्थ देखते हैं। अगर 2020 में 1000 करोड़ का इनके पास डेट था तो इनकी नेटवर्थ खाली 663 करोड़ की थी। यहाँ पे जब भी debt to equity more than one हो जाती है तो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है, ये एक वार्निंग साइन हो जाता है कंपनी के लिए। तो इसीलिए अब हम यहाँ पे 9 महीने का भी एक बार रिजल्ट देखते हैं। यहाँ पे डेट की पोजीशन थोड़ी सी कम हुई है 890 करोड़, और नेटवर्थ थोड़ी सी यहाँ पे इंक्रीज हुई है, तो डेट टू इक्विटी थोड़ा सा बेटर हुआ है, लेकिन अभी भी मोर देन वन है। अब इसके साथ साथ हमें एक और चीज पे यहां ध्यान देना होगा कि ये जो 2021 का फाइनेंशियल ईयर चल रहा है वहां पे इनकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कैसी है। आप देखेंगे टोटल रेवेन्यू डेफिनेटली हर कंपनी का डाउन हुआ था, तो इनका टोटल रेवेन्यू तो कम ही हुआ है, माइनस एट पॉइंट फाइव परसेंट हुआ है। ये मैंने एनुअलाइज कर दी है फिगर्स, उसके हिसाब से माइनस एट पॉइंट फाइव परसेंट हुआ है, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ यहां पे 64.5% दिखा रहा है। ये थोड़ा सा अचरज वाली बात है। कोविड नाइनटीन के चलते अगर रेवेन्यू कम हो रही है तो प्रॉफिट क्यों ज्यादा बढ़ रहे हैं? इसका मेन रीजन है, जब आप इनका डिटेल में फाइनेंशियल्स देखेंगे कि इनकी इंटरेस्ट कॉस्ट यहां पे कम कर दी है काफी। ये इंटरेस्ट कॉस्ट क्यों कम हुई है? मोस्ट लाइकली इन्होंने मोरेटोरियम लिया है, सरकार ने मोरेटोरियम दिया था सारी ही कंपनीज को, उसकी वजह से इनकी इंटरेस्ट कॉस्ट कम हो गई है। लेकिन क्या ये इंटरेस्ट भरना नहीं है? ये आने वाले टाइम में तो डेफिनेटली भरना है। तो आने वाले टाइम में यानी कि अब जो बाकी के 3 महीने बचे हैं या फिर जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर होगा उसके अंदर इनको प्रॉफिट पे हिट लेना पड़ सकता है। तो ये तो हो गए इनके ब्रॉड फाइनेंशियल्स। चलिए अब हम देखते हैं कि वैल्यूएशन किस तरीके की मांग रहे हैं। फाइनेंशियल ईयर 2021 के हिसाब से देखें तो प्राइस टू बुक वैल्यू ये मांग रहे हैं 4.19 और फाइनेंशियल ईयर 2020 के हिसाब से देखें तो ये मांग रहे हैं 4.52। इंडस्ट्री का अगर हम average price to book value देखें तो 4.91 निकल के आता है, उसके हिसाब से ये रीजनेबल प्राइस लगता है। यहाँ पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो की यहाँ पे अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 2021 के हिसाब से 44.38 का ये पीई मांग रहे हैं और फाइनेंशियल ईयर 2020 के हिसाब से देखें तो ये 73 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो मांग रहे हैं। इंडस्ट्री का एवरेज फाइनेंशियल ईयर 2020 के हिसाब से करीब उतना ही है, तो ये इंडस्ट्री का जितना एवरेज प्राइस टू अर्निंग चल रहा है उतना मांग रहे हैं। लेकिन हम दोबारा से उन फाइनेंशियल्स पे थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश करते हैं। ये जो प्राइस अर्निंग रेशियो 44.38 का दिख रहा है, ये क्यों दिख रहा है? क्योंकि देखिए प्राइस इज टू अर्निंग्स में अर्निंग्स डिनोमिनेटर पे आता है। अर्निंग्स अगर आपको बढ़ी हुई दिखती हैं किसी वजह से तो आपका प्राइस अर्निंग रेशियो कम हो जाता है। अब क्योंकि वहां पे इंटरेस्ट कंपोनेंट काफी कम रहा है उस वजह से अर्निंग्स बढ़ी हैं, लेकिन वो अर्निंग्स कम भी हो सकती हैं अभी आने वाले टाइम में, तो इस चीज पे हमें जरूर ध्यान देना होगा। चलिए खैर ये तो बात हुई Valuations की। अब हम बात करते हैं Industry Analysis की।
डोमेस्टिक मार्केट ऑटो कंपोनेंट्स की किस तरीके से बढ़ी थी या फिर बढ़ने वाली है, उस पर नजर डालते हैं। पिछले पांच साल की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं ऑन एन एवरेज 6-7% पे ये बढ़ रही थी, लेकिन बी एस सिक्स नॉर्म्स के चलते यहाँ पे आप 2020 में देख सकते हैं, 2021 में कोविड नाइनटीन के चलते देख सकते हैं काफी गिरावट आई। लेकिन इस लो बेस के कारण अब आने वाले टाइम में बढ़ने की अच्छी उम्मीद है। 5 से 7% पे डोमेस्टिक मार्केट बढ़ने की उम्मीद है ऑटो कंपोनेंट्स की। एक्सपोर्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि ग्रोथ अच्छी देखने को मिल सकती है, हालांकि बहुत ज्यादा डोमेस्टिक के मुकाबले नहीं है, लेकिन एक्सपोर्ट जो मार्केट है वो थ्री टू फाइव परसेंट यहाँ पे बढ़ने की उम्मीद है। लेकिन क्योंकि ये कंपनी मेनली डोमेस्टिक में काम करती है तो वहां पे इनको बेटर ग्रोथ देखने को मिल सकती है। चलिए अब हम क्विकली इनके कॉम्पिटिटर्स का एनालिसिस करते हैं। क्राफ्ट्समैन ने आरएचपी में ये सारे अपने कॉम्पिटिटर्स बताए हैं, आप देख सकते हैं ये सारी ऑटो कंपोनेंट्स की कंपनीज हैं। इनका आप रेवेन्यू कंपेरिजन भी यहाँ पे देख सकते हैं। इसके साथ साथ हम बाकी के नंबर्स भी यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं। रिटर्न ऑन नेटवर्थ में आप देखें ये करीब 6.2% के दे रहा है और यहां पे अगर आप देखेंगे तो बाकी कंपनीज से ये कम है ऑन एन एवरेज। अगर हम प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करें तो वो तो हमने देखा ही है कि ये 4.52 मांग रहे हैं और इंडस्ट्री का एवरेज है 4.91। प्राइस टू अर्निंग रेशियो में भी हमने देखा है ये लगभग जितना इंडस्ट्री का एवरेज चल रहा है उतना ही मांग रहे हैं। चलिए अब हम कर लेते हैं इसका SWOT एनालिसिस। इसकी मेनली स्ट्रेंथ्स देखते हैं। सबसे पहले डाइवर्सिफाइड इंजीनियरिंग कंपनी है, जैसा हमने देखा तीन मेन वर्टिकल्स के अंदर काम करती है। कुछ प्रोडक्ट्स के अंदर तो ये मार्केट लीडर भी है, जैसे कि सिलेंडर ब्लॉक्स एंड हेड्स के अंदर। इन हाउस प्रोसेस है और प्रोडक्ट डिजाइन है, आर एन डी भी खुद ही करते हैं। कुछ सेवरल इनको डिजाइन अवार्ड्स भी मिले हुए हैं। लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप्स रही हैं इनकी ग्लोबल ओईएम्स के साथ और डोमेस्टिक ओईएम्स के साथ, यानी कि जब ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ये लंबे टाइम का करते हैं, वो एक कंफर्ट मिलता है इनको भी। सो बेसिकली एक श्योरिटी हो जाती है रेवेन्यू की, और दूसरा जो इनके कस्टमर होते हैं उनको एक सप्लाई की श्योरिटी हो जाती है। फिर इनकी स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड manufacturing units हैं, जैसा हमने पहले देखा कि जहां जहां पे मेन मैन्युफैक्चरिंग हब्स हैं वहां वहां पे इन्होंने भी अपनी फैसिलिटीज बनाई हुई हैं। एक्सपीरियंस मैनेजमेंट टीम है, 34 साल से यही काम कर रहे हैं। चलिए अब हम इनकी वीकनेसेस की बात करते हैं। सबसे बड़ी वीकनेस तो हमने ऑलरेडी बात कर ली है कि डेट टू इक्विटी इनका मोर देन वन रहा है पिछले साढ़े तीन सालों के अंदर। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रेवेन्यूज है, टॉप फोर कस्टमर से इनको करीब 43% का रेवेन्यू आता है। ग्रुप कंपनीज लॉस मेकिंग है, दो मेनली इनकी जो ग्रुप कंपनीज हैं जैसा हमने पहले बात करी, एक तो जो इनकी मटेरियल हैंडलिंग वाली कंपनी है कार्ल स्टाल करके, उसके अंदर इनका 30% का स्टेक है, वो लॉस मेकिंग है आज की डेट में पिछले तीन फाइनेंशियल ईयर्स में। और इनकी एक और एसोसिएट कंपनी है एमसी क्राफ्ट्समैन करके, वहां पे खाली इनका हालांकि 10% ही स्टेक है, वो भी लॉस मेकिंग है। लेकिन अच्छी बात यह है कि वहां पे इनके ज्यादा परसेंट स्टेक नहीं है, तो एक्सपोजर थोड़ा सा लिमिटेड हो जाता है। चलिए अब हम इनकी अपॉर्चुनिटीज की बात करते हैं। अब हालांकि हमने देखा जरूर कि डेट इनके ऊपर आज की डेट में हाई है, लेकिन उसके हिसाब से इन्होंने कैपेक्स में भी काफी इन्वेस्ट कर दिया, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज इन्होंने काफी बढ़ा ली हैं। तो वो एक इनके लिए अपॉर्चुनिटी हो जाती है कि उनको मैक्सिमम ये यूटिलाइज कर सकें, अपने कस्टमर्स बढ़ा सकते हैं, अपने प्रोडक्ट्स की रेंज बढ़ा सकते हैं।
दूसरा, rise in use of automotive aluminium. अब एल्यूमिनियम बहुत ज्यादा यूज होने लगा है, स्पेशली बी एस सिक्स नॉर्म्स में गाड़ियों को थोड़ा हल्का बनाना है, एल्यूमिनियम प्रोडक्ट्स अब ज्यादा से ज्यादा यूज होने लगे हैं और साथ में कार्बन एमिशंस भी व्हीकल्स के अंदर कम होने चाहिए, तो एल्यूमिनियम का यूज काफी ज्यादा होने लगा है, तो वहां पे इनको काफी फायदा हो सकता है। Lower base post COVID nineteen and B S six norms जो हमने ऑलरेडी बात कर ली है। अब अगर हम इनके थ्रेट्स की बात करें तो कोविड नाइनटीन का थ्रेट तो खैर अभी भी बना हुआ है, काफी जगहों पे अभी भी लॉकडाउन हो रहे हैं। कंपटीशन इनको देखिए हर जगह ही फेस करना पड़ रहा है। इंडिया में भी हमने देखा कि काफी सारे इनके कॉम्पिटिटर्स हैं, ऐसा नहीं है कि खाली दो तीन प्लेयर्स ही हैं इस मार्केट में। सिमिलरली मार्केट में अगर हम ग्लोबली भी देखें तो बहुत सारे ऑटो कंपोनेंट्स की कंपनीज हैं और इस कंपटीशन के चलते हमने देखा है कि यहाँ पे मार्जिन्स काफी कम हैं। ये कंपनी खाली तीन चार परसेंट पांच परसेंट के मार्जिन्स पे ही काम करती है। साइक्लिकल नेचर ऑफ Business है। अब जैसा हमने देखा कि बी एस सिक्स नॉर्म्स आ गए सडनली, तो इस तरीके के नॉर्म्स अपग्रेड होते रहते हैं, तो इस वजह से इस इंडस्ट्री के अंदर डाउनटर्न भी आता रहता है, फिर उठ जाती है, फिर नीचे चली जाती है। राइज ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, ये काफी बड़ा थ्रेट हो गया है। ये तो ऑटोमोबाइल कंपनीज या तो वो ईवीज के अंदर मूव करें, अदरवाइज ये एक ऐसा सुनामी है जो हर ऑटोमोबाइल कंपनी को जो चेंज नहीं होगी उसको हिट कर सकता है। तो अगर ये ऑटो कंपोनेंट्स बनाती है, मेनली इंजन्स के लिए बनाती है, इंटरनल कंबस्शन इंजन्स और पेट्रोल डीजल इंजन्स के लिए बनाती है ऑटो कंपोनेंट्स, तो इनको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर जो कंपोनेंट्स लगते हैं उनके अंदर मूव जरूर करना चाहिए। राइजिंग फ्यूल प्राइसेस, अब पेट्रोल और डीजल के हम देख ही रहे हैं दाम बढ़ते ही जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोग अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे मूव करना चाहेंगे और साथ में फ्यूल प्राइसेस बढ़ने की वजह से डिमांड भी कम हो सकती है, तो लोग पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन पे भी जा सकते हैं। तो चलिए ये तो हमारा हो गया ब्रॉड एनालिसिस। अब हम क्विकली IPO की डिटेल्स देख लेते हैं। IPO का प्राइस रखा गया है 1488 से 1490 तक। बुक बिल्ट ये इशू है, इशू का साइज है करीब 823.7 करोड़ का, जिसमें से फ्रेश इशू है ये खाली 150 करोड़ का। ये पैसा आएगा कंपनी के अंदर और इस पैसे से ये मेनली अपने डेट को रिड्यूस करेंगे। लेकिन हमने डेट कितना देखा है, इनका 800 करोड़ से ज्यादा है, तो ये सफिशिएंट नहीं है इनका डेट कम करने के लिए। तो ये एक कंसर्न हमें थोड़ा सा ध्यान में रखना होगा। ऑफर फॉर सेल यानी कि जो इन्वेस्टर्स हैं वो 673 करोड़ रुपीस लेके बाहर हो जाएंगे। पोस्ट इशू मार्केट कैप यानी कि कंपनी की जो वैल्यू लगाई जा रही है वो करीब 3000 करोड़ की लगाई जा रही है। लॉट साइज है मिनिमम 10 शेयर्स का और मिनिमम इन्वेस्टमेंट अगर हम एक लॉट में अप्लाई करते हैं तो हमारी हो जाती है 14,900 रुपए की। मैक्सिमम हम 13 लॉट्स अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि maximum investment as a retail investor हमारी हो जाएगी 1,93,700 की। ऑब्जेक्ट ऑफ फ्रेश इशू मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि ये अपना लोन कम करना चाहते हैं and to meet general corporate purposes.
टाइमलाइन की अगर हम बात करें तो ऑफर ओपन हो रहा है फिफ्टींथ मार्च 2021 को, क्लोज हो जाएगा सेवनटीन्थ मार्च 2021 को। अगर आपको शेयर्स अलॉट होते हैं तो आपको पता चल जाएगा 22 मार्च 2021 तक। अगर आपको शेयर्स अलॉट नहीं होते हैं तो आपके रिफंड आ जाएगा 23 मार्च तक। क्रेडिट ऑफ इक्विटी शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में हो जाएंगे 24 मार्च 2021 तक। लिस्ट हो जाएगी ये कंपनी 25 मार्च 2021 को। तो हमने एनालिसिस कर लिया, IPO की डिटेल्स भी देख ली। अब हम अगर ब्रॉडली कंक्लूड करना चाहें तो ऐसा लगता है कि कंपनी के पास कुछ स्ट्रेंथ्स जरूर हैं टेक्नोलॉजी की वजह से, और मैन्युफैक्चरिंग के अंदर इन्होंने काफी पैसा लगाया भी है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ कंसर्न्स भी दिखते हैं। इसमें एक सबसे बड़ा कंसर्न है कि यहाँ पे इनके पास डेट बहुत ज्यादा है, प्रॉफिट नंबर्स इनके आज की डेट में कम है। 40-50 करोड़ के हर साल अगर इनको प्रॉफिट आ रहे हैं तो इतना बड़ा जो ये डेट का नंबर है करीब साढ़े सात सौ, आठ सौ करोड़ का, जो अगर हम IPO का नंबर माइनस भी कर दें उसमें से तो भी काफी सिग्निफिकेंट नंबर होता है। तो ये कंपनी आने वाले टाइम में अपने डेट को कैसे मैनेज करती है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ऑफकोर्स यहाँ पे आने वाले एक दो सालों में अच्छी ग्रोथ ऑटोमोबाइल कंपनीज में डेफिनेटली देखने को मिल सकती है, लेकिन हमें क्या करना है, सारे पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स को इवैल्यूएट करने के बाद ही इसके अंदर पैसा लगाना है। आप क्या सोचते हैं इस कंपनी के बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। आप इसमें अप्लाई करने का सोच रहे हैं, नहीं सोच रहे हैं, और आपकी रीजंस क्या हैं। इससे दूसरे कम्युनिटी मेंबर्स को भी काफी फायदा होता है। और ये एनालिसिस और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। हो सकता है वो भी इस IPO में पैसा लगाने का सोच रहे हों। अगर आपके कुछ सुझाव हैं इस वीडियो से रिलेटेड या चैनल से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।